SD Sarkari Yojana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आपसे कामना करता हूं आप सभी ठीक होंगे, बेहतर होंगे। dairy loan फार्म 2023 नई योजना, 4 लाख से 10 लाख रुपए तक का लोन बिना गारंटी के, बिना कोई गारंटी के आपको दे दिया जाएगा। साथ ही 50% तक की इसमें सब्सिडी आपको दी जाती है, यानी सब्सिडी का मतलब फ्री फ्री फ्री। आपको 10 लाख रुपए आपने dairy loan फार्म के लिए लिया और आपने जो है 10 में से सिर्फ और सिर्फ 5 लाख भरना है, बाकी 5 लाख आपको सब्सिडी के तौर पर सरकार माफ करने का काम करेगी। इसमें आवेदन किस तरह आपको करना है, गाय व भैंस दोनों पर आप जो है लोन ले सकते हो, दोनों पर सब्सिडी आप प्राप्त कर सकते हो। क्या इसकी प्रक्रिया है, आवेदन फॉर्म कैसे करें, आवश्यक दस्तावेज क्या है, संपूर्ण योजना की ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में प्रदान करेंगे। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। SD Sarkari Yojana YouTube channel पर भारत के अंदर मोदी सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, भारत के अंदर मोदी सरकार का छोटा बड़ा आदेश हो, नए नियम हो, योजनाओं में बदलाव हो, या फिर कुछ भी ऐसा हो भारत के अंदर मोदी सरकार का जिसका लेना देना आपसे हो, सटीक देता हूं, विश्वसनीय देता हूं। आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, बैंक खाता हो, या आपका पीएम किसान सम्मान निधि हो, आयुष्मान कार्ड हो, बीपीएल राशन कार्ड हो, पीएम आवास योजना हो, पीएम उज्ज्वला योजना हो, सब कुछ मिलेगा भाई आपको यहाँ इस चैनल पर। आपसे एक बार फिर हाथ जोड़कर अपील करते हैं, चैनल सब्सक्रिप्शन एक नंबर है जो हमें मोटिवेट करता है और अधिक हौसला, हिम्मत व ताकत देता है। तो अब शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे आवेदन कैसे करें, बैंक की क्या इसको लेकर शर्तें होती हैं, जरूरी दस्तावेज क्या होते हैं, लोन अमाउंट कितना होता है और सब्सिडी कितने रुपए की मिलती है। तो साथियों अब बात करते हैं, अस्सी हजार रुपए प्रति भैंस और साठ हजार रुपए प्रति गाय देने का काम सरकार करती है। अस्सी हजार रुपए प्रति भैंस का मतलब यह है, अगर आपको 5 भैंस लेनी है तो अस्सी हजार के रेट से आपको कितना दिया जाएगा, एट फाइव फोर्टी, और ये 4 लाख रुपए आपको प्रदान किया जाएगा। अगर आप गाय लेते हो, एक गाय के लिए लोन लेते हो तो साठ हजार मिलेगा। अगर आप कहते हो डेयरी का पूरा सिस्टम आपको करना है, मन ने तो 10 गाय लेनी है तो आपको साठ हजार के हिसाब से 6 लाख रुपए दिया जाएगा। अगर आप कहोगे मुझे तो 3 ही चाहिए तो 60 गुणा 3 एक अस्सी आपको दिया जाएगा। तो इस तरह 4 लाख से लेकर 10 लाख रुपए तक का मैक्सिमम जो है आप ले सकते हो, कम भी ले सकते हो। अगर आपको 2 गाय चाहिए तो एक लाख बीस हजार भी आप प्राप्त कर सकते हो। या एक भैंस के लिए ले रहे हो तो अस्सी हजार रुपए, यानी प्रति भैंस अस्सी हजार है, प्रति गाय साठ हजार है। मैक्सिमम जो लिमिट है वो 10 लाख रुपए की मैक्सिमम लिमिट है। बाकी कई राज्य सरकारों ने इसे बढ़ाकर जो है अधिक कर रखा है, 10 लाख से भी आगे बढ़ा दिया है। लेकिन अगर हम बात करें ऑल ओवर इंडिया का एक वो हम आपको बताएं तो 10 लाख रुपए तक का आप वो कर सकते हो। अब आगे इसकी बात करते हैं साथियों, सबसे पहले डेयरी शेड। अब इसके अंदर आपको डेयरी शेड की व्यवस्था करनी होगी, आपको डेयरी शेड बनाना होगा। साथियों इसका भी अमाउंट आपको इस लोन में मिल जाता है।
डेयरी शेड का कितना सब कुछ आपको मिल जाता है। लोन देने के लिए बैंक की क्या क्या शर्तें होती हैं। नंबर एक, बैंक आपसे कहता है कि भाई आप जो है आपकी अगर ज़मीन नाम है तो रजिस्ट्री ला दो, अगर आपके ज़मीन नाम नहीं है, आपके पास ज़मीन नहीं है तो आप लैंड एग्रीमेंट, लीज एग्रीमेंट होना चाहिए, या तो भूमि की रजिस्ट्री होनी चाहिए या फिर लीज एग्रीमेंट आपका होना चाहिए। दूसरा, बैंक कहता है कि भाई आपका जो सिबिल, सिबिल स्कोर है वो अच्छा होना चाहिए। अब ये सिबिल स्कोर क्या होता है और कितने तक होना चाहिए, तो सिबिल स्कोर एक स्कोर होता है, जिस एक नंबर होता है जो आपका, यदि आपने कभी भी अपने आधार कार्ड या पैन कार्ड से किसी भी उसका लोन लिया है, आपने मोबाइल लिया है या आपने कुछ भी ए टू जेड कोई और अन्य लोन आपने लिए कभी भी इतिहास में, तो इस पर जब आपका आधार कार्ड नंबर डालते हैं सिबिल डॉट कॉम पर, तो आपका सिबिल स्कोर पूरा बता देता है। ये स्कोर ऐसा ये दर्शाता है अगर आपने समय से समय किस्तें भरी हैं, आपने समय पर लोन, पुराने लोन आपने लिए हैं और आपने समय पर वो चुकाए हैं, तो आपको जो है लोन बैंक अप्रूव कर देता है और आपका स्कोर, सिबिल स्कोर अच्छा होता है। यदि आपका, आप लोन समय पे नहीं भरते हो तो आपका सिबिल बिगड़ जाता है, आपका सिबिल जो स्कोर है वो बिगड़ जाता है। अन्य लोन ना तो बैंक लोन देगी, ना ही आप एक जो है फोन अगर पाँच हजार का भी लोगे तो वो पाँच हजार रुपये तक का फोन तक आपको नहीं मिलेगा। तो सिबिल स्कोर ये होता है। अगर आपने कभी लोन ही लिए नहीं लिया तो आपका सिबिल स्कोर ऑटोमेटिक सबसे बेहतरीन आदर्श कंडीशन में होगा। तो आगे बात करते हैं, तीसरा वो कहता है कि डिटेल प्रोजेक्ट प्रोफाइल होनी चाहिए। डिटेल प्रोजेक्ट प्रोफाइल का मतलब यह है कि आप जो कर रहे हो टीन शेड वगैरह, टीन शेड, या आप जो है कहाँ दूध है आपका, दूध कितना निकालोगे, कहाँ आप दूध बेचोगे, क्या कुछ आपको आपकी इस यो-, डेयरी को लेकर आपकी योजनाएँ क्या हैं। भाई ठीक है, आप लोन तो ले रहे हो, बैंक कहता है कि आप लोन तो ले रहे हो, ठीक है चल हम देंगे, लेकिन आपके पास उसका विजन तो होना चाहिए, आपके पास उसका एक, एक रास्ता, एक रोड मैप तो होना चाहिए। भाई हमें ये करना है, हम डेयरी खोलेंगे, जैसे आप कोई भी धंधा करते हो, भाई मुझे ये, ये सामान अपनी दुकान में रखना है और आपको दुकान आप खोल रहे हो, मान लो भाई ये लाना कहाँ से है, मुझे बेचना किसको है, और सारी चीज़ें जो है, और आप इसको कहाँ तक ले जाने की सोच रहे हो, कितना आप दूध निकालने का प्रयास करोगे, वो पूरी की पूरी ए टू जेड जो है आपको चीज़ें। ये जो डिटेल प्रोजेक्ट फाइल है आपका, ये डिटेल प्रोजेक्ट फाइल एक या तो आप तहसील से किसी से बनवा लेना या फिर आप किसी सीए से बनवा लेना, ठीक है भाई, चार्टर्ड अकाउंटेंट वो आपको बना देगा। आपकी जो वो है, आपका जो दिमाग में जो ख्याल आ रहा है, कई बार आप उस तरीके से उसे वो नहीं कर पाते प्रस्तुत, जो आप अपनी बिजनेस को लेकर, जितना सीए आपके बिजनेस को लेकर आपको अच्छे आइडिया दे सकता है और अच्छा आपको गाइडेंस कर सकता है। दोस्तों।
अब बैंक ये कहता है कि हम आपका देखेंगे शेड की व्यवस्था क्या है, चारे की आपके पास व्यवस्था है या नहीं है, दूध सेल करने के बारे में ये देखेगी बैंक कि भाई इसकी दूध आप सेल कहाँ करोगे, चारा आप कहाँ से लाओगे, चारे की व्यवस्था आप भैंसों के लिए कहाँ से करोगे। चलो हम लोन तो देते हैं, और आप शेड की व्यवस्था यानी टीन शेड जो भैंसों के लिए होता है, गायों के लिए होता है, वो टीन शेड किस तरह का है, आपकी जगह कितनी है। बैंक ये तीन चीज़ आपकी फिजिकल वेरिफिकेशन करता है। जो पशु का हेल्थ सर्टिफिकेट और बीमा भी आपको लगाना इसके अंदर जरूरी है। अब पशु का हेल्थ सर्टिफिकेट और बीमा कहाँ लगेगा? पशु का हेल्थ सर्टिफिकेट और बीमा आपका मिलेगा आपका जो न, जो पशु चिकित्सालय होता है, ये गांव में पाँच छः गांव पे एक पशु चिकित्सालय होता है, और ब्लॉक या प्रखंड या खंड स्तर से भी आप इसे प्राप्त कर सकते हो। ठीक है भाई, भैंसों का जो डॉक्टर होता है वो एक मिनट के अंदर आपको भैंसों का चेकअप हेल्थ देकर तुरंत आपको प्रोवाइड कर देते हैं। अब इसमें आवश्यक दस्तावेज क्या है? Aadhaar card, voter card, ration card, ठीक है भाई, PAN card, photo. Channel subscribe जरूर करना भाई, सब्सक्रिप्शन एक नंबर होता है जो हमें मोटिवेट करता है। प्रोजेक्ट प्रोफाइल हमने आपको बता दिया है, हेल्थ सर्टिफिकेट व बीमा, डेयरी ट्रेनिंग सर्टिफिकेट। ये जो डेयरी ट्रेनिंग सर्टिफिकेट है ये पाँच से सात दिन की आपको जो पशु विभाग है, कल पशु एवं किसान कल्याण विभाग बोला जाता है, पशुपालन विभाग जिसे बोला जाता है, वो आपकी ट्रेनिंग करवाता है। और जब आप फॉर्म भरते हो तब आपके पास ये ऑप्शन आता है, आप इसे ऑनलाइन भी इस ट्रेनिंग को कर सकते हो और आप इसे ऑफलाइन भी उसके उनके दफ्तर जाकर वहाँ भी इसकी ट्रेनिंग कर सकते हो। पाँच से सात दिन की मैक्सिमम ट्रेनिंग होती है, जिसमें आपको भैंसों की दवाइयों के बारे में, भैंसों के बारे में कौन सी जो है क्या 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 खाने में आपको उनको देना चाहिए, ये बीमारी हो गई तो आपको कौन सा इलाज करवाना चाहिए, कैसे आपको भैंसों का अच्छा दूध निकाल सकते हो, भैंसों को गाय को किस तरह आप स्वस्थ रख सकते हो। तो ये सारी एक नॉर्मली इंफॉर्मेशन होती है, बाकी किसानों के पास इतनी इंफॉर्मेशन रहती है, लेकिन वो साइंटिफिक रूप से आपको और अच्छी चीज़ें बता देते हैं। उसमें आपको बढ़िया वो भी बता देते हैं कि भाई क्या खिलाना चाहिए, कैसा खिलाना चाहिए, किस समय खिलाना चाहिए, वो सारी चीज़ें बता देते हैं। ठीक है भाई, लीज एग्रीमेंट हमने आपको बता ही दिया। इनवॉइस और बिल, जो इनवॉइस और बिल है ये वो है जैसे आप टीन शेड लेकर आए, ठीक है भाई, टीन शेड लेकर आए, आपने टीन शेड बनाया, आपने पूरा वो किया, उस पर आपने जो है टीन लेकर आए तो आपके पास बिल होगा, वो बिल आपका जितना खर्चा लगा वो पूरा पूरा इनवॉइस बिल कहलाता है। आपके पास जो भी आपने इसके अंदर इसको बनाने में खर्च करना है, जो भी आपका लगेगा आपको वो बिल जो है वो आपको इसके तहत इस फार्म में लगाने हैं। ठीक है भाई, आवेदन अब आपको करना कहाँ से है? आवेदन के लिए आपको बैंक में फॉर्म अप्लाई करना होगा। आपको अपने नज़दीकी बैंक, चाहे आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात कर लें, एच डी एफ सी बैंक की बात कर लें, ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स की बात कर लें, पंजाब नेशनल बैंक की बात कर लें, बैंक ऑफ बड़ौदा की बात कर लें, यूनियन बैंक की बात कर लें, या जितनी भी इंडिया के अंदर बड़ी बड़ी जो बैंक हैं, इलाहाबाद बैंक है, जितनी भी एक्सिस बैंक, जितनी भी बैंक है, सभी बैंक है आपको इसके तहत लोन देने का काम करती हैं। आप किसी भी बैंक में चले जाना और उस बैंक में आपको कहना है कि जी मुझे तो मुझे पशुपालन लोन के डेयरी फार्म सब्सिडी के लिए फार्म चाहिए लोन के लिए, तो वहीं आपको वो भर देना, अपने सारे दस्तावेज ले जाना जो मैंने बताए।
और ये जो है आपको वो फार्म वहीं, और वो आप जो आप बैंक वाला देगा आप वो उसी से इसको भरवा लेना है, वहीं आपको ये जमा कर देना है। फिर आपकी इन सब चीज़ों को जो मैंने आपको बताया, इन चीज़ों का फिजिकल वेरीफाई करने वो आएंगे। दोस्तों ये चीज़ें आपकी वो देखने आएंगे, मैं आपको बता देता हूँ भाई क्या क्या देखने वो आएंगे। कहाँ भाई टीन सेड, ये सारी चीज़ें आपका वो देखने को आएंगे। अभी मैंने दिखाया था आपको, बताया भी था। ये तीन चार चीज़ें भाई, टीन सेड, टीन सेड की व्यवस्था क्या है, चारे की व्यवस्था क्या है, दूध सेल करने, ये तीन चार चीज़ें जो है आपको वो करेंगे। ये आज जैसे ही बैंक आपसे संतुष्ट होगा, आपके वेरिफिकेशन करेगा, आपका पैसा खाते में आपके डाल दिया जाएगा, ठीक है। अब बात आती है बैंक जो ब्याज देता है, बैंक जो लोन आपको देता है उस पर अलग अलग बैंक अलग अलग ब्याज दर पर आपको देती है, ठीक है। अब सब्सिडी कैसे मिलेगी भाई, बैंक तो सब्सिडी देगा नहीं, तो इसी के साथ जब आप फॉर्म भरते हो ना, उसी समय उसमें गवर्नमेंट का एक वो होता है, आपको ओटी का वो करना होता है, ठीक है, वो बैंक वाले आप कर देते हैं, वो आपकी जरूरत भी नहीं होती। इस बैंक को वो सब्सिडी देने का काम करते हैं। बैंक आप सॉरी सरकार, राज्य जो सरकारें होती हैं वो सीधा बैंक को आधी सब्सिडी चुकाने का काम करती है, बैंक को देने का काम करती है वो सब्सिडी। अब किसी राज्य में नब्बे परसेंट सब्सिडी है, किसी राज्य में सेवेंटी फाइव परसेंट है, किसी राज्य में पचास प्रतिशत है। लगभग एवरेज हम निकालें तो ऑल ओवर इंडिया सभी स्टेटों में इस पर जो है पचास प्रतिशत तक की सब्सिडी आपको उपलब्ध हो जाएगी, आपको मिल जाएगी। तो आपको इसका फॉर्म जो है बैंक के माध्यम से भरना है। सब्सिडी आपको विभिन्न विभिन्न राज्य सरकारें देती हैं और सभी राज्यों में ये फॉर्म भरा जा रहा है। तो आप ज-, अपना ये फॉर्म इस तरह भर सकते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स अच्छे से तैयार कर लेना, फिर आपकी लोन को कोई रिजेक्ट नहीं करेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। आपने अगर चार लाख रुपए लिया तो दो लाख, और जो उस पर थोड़ा बहुत ब्याज लगेगा वो आपको चुकाना है, दो लाख आपको सरकार देने का काम करेगी। तो फिलहाल इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें।